हाय फ्रेंड्स वेलकम बैक आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि जैसे हमारे बच्चों को होमवर्क मिलता है socialscience में, जैसे लास्ट ईयर तेलंगाना एंड हरियाणा पे कंपैरिजन मिला था, इस बार socialscience में मणिपुर एंड हरियाणा का टॉपिक लिया हुआ है। तो देखिए, कोई भी कंपैरिजन किसी का भी हो, लेकिन आपको वे समझ आ जाएगा इस स्क्रैप बुक को देखकर कि आपको किस टाइप से अपनी स्क्रैप बुक फाइनली बनानी है, सो दैट कि इट लुक्स प्रेजेंटेबल। जैसे कि आप with the help of maps ले सकते हैं, प्रिंट आउट्स ले सकते हैं, खुद ड्राइंग कर सकते हैं। तो वही मैं आज आपको शो करने वाली हूँ। इसमें जो टॉपिक था वो था एक भारत श्रेष्ठ भारत। तो सबसे पहले आप यहाँ पे सबमिटेड टू आ जाएगा और सबमिटेड बाय आ जाएगा। ये डेकोरेट आप इस टाइप से कर सकते हैं। ये फ्रंट पेज आ जाएगा, इसमें हम टॉपिक लिखेंगे geographical comparison between Haryana and Manipur. आपका कोई भी स्टेट हो आप उसमें लिख सकते हैं। देन उसके बाद हमारा फर्स्ट पेज ये आएगा, जिसमें कि मैंने पूरा इंडिया का मैप लगाया है और इसमें हरियाणा एंड मणिपुर जो भी आपके दो स्टेट हों आप उसे यहाँ पे शो कर देंगे। नीचे इसका टॉपिक लिख दिया है एक भारत श्रेष्ठ भारत। अब यहाँ से एक्टिविटी स्टार्ट हो जाती हैं। ये हमारी फर्स्ट एक्टिविटी थी ज्योग्राफिकल एरिया एंड क्लाइमेट, इस पे हमने इस टाइप से बना दिया है। वर्डिंग आप कुछ भी लिख सकते हैं बट इट लुक्स प्रेजेंटेबल, वो हमारे माइंड में हमेशा रहना चाहिए। सेकेंड एक्टिविटी थी हमारी कैपिटल सिटीज, तो कैपिटल सिटीज के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दी है। नेक्स्ट हमारा था टोटल पॉपुलेशन, पॉपुलेशन कितनी है, तो मैंने अ, सिर्फ इसमें टोटल पॉपुलेशन पूछी थी, फिर भी मैंने most populated and least populated दोनों में लिख दिया है, सो that कि ये और इम्प्रेसिव लगे। नेबरिंग स्टेट्स, नेबरिंग स्टेट्स में मैंने प्रॉपर लिख दिया है कि नॉर्थ से, वेस्ट से, ईस्ट से, साउथ से कौन से कौन से स्टेट इसमें अटैच हैं। ये हरियाणा का हो गया है। ये फूड पीपल ईट, देखिए आपको कोई भी टॉपिक हो, आप टॉपिक को प्रेजेंटेबल जब ही बना पाएंगे जब आप उससे कुछ रिलेट कर पाएंगे। जैसे कि मैंने पीछे दिखाया आपको, जब क्लाइमेट का हो तो आप वाटर ड्रॉप्स बना सकते हैं। जब आपका फूड से रिलेटेड है तो जैसे ये आइसक्रीम बाउल मैंने बना दिया है, इसके नीचे थाली बना दी है हरियाणा की, हरियाणा में जो थाली में जो जो खाया जाता है वो लिख दिया है, लस्सी का एक ग्लास बना दिया है उसमें लिख दिया है। देन उसके बाद मणिपुर में फिश बहुत खाई जाती है तो मणिपुर का एक फिश के अंदर प्रेजेंट कर दिया है। इस टाइप से टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट हैं, तो इसमें आप छोटे-छोटे प्रिंट आउट्स ले सकते हैं कलर्ड वाले अपने दोनों स्टेट्स के। तो आप टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे, लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे और स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे, तो वो थोड़ा सा और अच्छा शो होगा। देन उसके बाद इसमें ऑक्यूपेशन पूछा गया है। देखिए मेन ऑक्यूपेशन तो हमारे हरियाणा में, आई थिंक पूरे इंडिया में ही जो है एग्रीकल्चर है, लेकिन आपको जो है उसे डिफ्रेंशिएट करना है दो स्टेट्स को, तो उसका जो सेकंड है, थर्ड है, आपको जो भी वहाँ पे ज़्यादा ऑक्यूपेशन लगते हैं वो आपको सारे इसमें शो करने हैं। जैसे मैंने farming, agriculture, irrigation and dairy farming ये हरियाणा का लिख दिया है। ऐसे ही मणिपुर में जो है फिश फार्मिंग भी होती है, बैम्बू क्राफ्ट भी होते हैं, एग्रीकल्चर सबसे टॉप पे है उनकी भी, तो ये थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर दिया दोनों को।
नेक्स्ट हमारा आता है फेस्टिवल दे सेलिब्रेट। कौन कौन से फेस्टिवल इनमें सेलिब्रेट होते हैं वो सारे लिख दिए हैं। आपके पास प्रिंट आउट हैं, आप खुद ड्राइंग करना चाहते हैं। जैसे कि अब इसमें जो मैंने टॉप पे यहाँ पे आ, कुछ भी हम डॉट लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं, तो वो मैंने तोरण टाइप बना दिया है ताकि वो फेस्टिवल की थीम लगे। नेक्स्ट आपका आता है डांस फॉर्म। तो अब डांस फॉर्म हरियाणा में ये आपका प्रॉपर जो हरियाणवी डांस होता है ये मणिपुर में होता है, तो मैंने इस टाइप से इनके हेडिंग्स लगा दिए हैं यहाँ पर। नेक्स्ट हमारा आता है लैंग्वेज दे स्पीक, जो इनकी मेन लैंग्वेज है वो लिख दी है, उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल दे दी है नीचे। नेक्स्ट आपका आता है main tourist attraction. Tourist attraction में जैसे मैंने यहाँ पे आईज बना दिए हैं क्योंकि ये देखने की जगह होती है टूरिस्ट अट्रैक्शन जहाँ पे हम जाते हैं, तो मतलब आप अपने माइंड से कुछ भी अट्रैक्टिव बनाने के लिए कुछ भी इनोवेशन या क्रिएटिविटी कर सकते हैं जिससे कि बच्चे की क्राफ्ट वर्क थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है टीचर्स को। ये मैं आप, अभी आपको सबसे बेस्ट वाला दिखा रही हूँ, तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। ये मणिपुर के टूरिस्ट अट्रैक्शन हो गए हैं। तो that's it. और मैं अभी आपको दिखाती हूँ, जैसे फाइल हमारी ऐसी लगती है अगर हम कवर चढ़ा देते हैं, because ये जो स्क्रैप फाइल आती है ये प्लेन आती है बिल्कुल। मैंने इस पर ब्लैक कवर चढ़ाया, then उसके ऊपर वो जो पॉलीथीन शीट होती है हमारी ट्रांसपेरेंट वाली वो लगाई है, तो ये ऐसी लग रही थी। तो मैंने इसके बजाय क्या किया है, यहाँ पर ए फोर शीट लेकर ए फोर शीट यहाँ पर पेस्ट कर दिया इसके ऊपर फेविकोल से। ए फोर शीट पेस्ट करने से ये अब थोड़ी सी ज़्यादा अच्छा लुक आ रहा है इसका। Thank you for today.